सो हेलो गाइस, मेरा नाम है प्रियांश, आप लोग देख रहे हो Priyansh Garage. तो भाइयों आज हम लोग बात करने वाले हैं Honda Amaze के एस वेरिएंट के बारे में। तो शुरुआत करते हैं इसके कलर कॉम्बिनेशन से। तो यहाँ पर आपको brown, white, red, silver, grey ऐसे कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिलने वाले हैं। स्टार्टिंग प्राइस की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको छः लाख तिरसठ हज़ार से लेकर ग्यारह लाख पचास हज़ार तक आपको एक्स शोरूम प्राइस मिलने वाला है। ई एस वी एक्स ऐसे तीन वेरिएंट्स आपको ऑफर किए जा रहे हैं। और अभी आप इसका एस मैनुअल वेरिएंट देख रहे हैं। यहाँ पर आपको मैनुअल और सीवीटी दोनों का ही ऑप्शन दिया जा रहा है। इंजन स्पेसिफिकेशन की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको दो इंजन ऑफर किए जा रहे हैं। और अभी आप इसका 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन देख रहे हैं, नब्बे बी एच पी, एक सौ दस न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ। पेट्रोल में आपको 18 की माइलेज मिलने वाली है। दूसरा इंजन मिलता है आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन, 100 B H P, दो सौ न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ 24 तक की माइलेज मिलने वाली है आपको डीजल में। तीन साल और अनलिमिटेड किलोमीटर तक की आपको यहाँ पर वारंटी दी जा रही है। अब बात कर लेते हैं गाड़ी के की फॉब की। तो यहाँ पर आपको रिमोट की ऑफर की जा रही है, जिसमें आपको पीछे honda का लोगो मिल जाता है। यहाँ पर आपको लॉक अनलॉक दो ऑप्शन देखने को मिलने वाले हैं। फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ आपको देखने को मिल जाती है Honda Amaze. तो एस वेरिएंट में यहाँ पर आपको ऐसे कुछ लुक्स मिलने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, उसके बाद बढ़ेंगे गाड़ी के इंटीरियर में। तो फ्रंट फेशिया आपको ऐसा कुछ मिलने वाला है। सेंटर में आपको काफ़ी बड़ा सा honda का लोगो देखने को मिल जाता है। जर्मन डिज़ाइन आपको ग्रिल ऑफर की जा रही है, काफ़ी अच्छी लगती है, काफ़ी आइकॉनिक लुक्स आपको मिलने वाले हैं। पूरी ग्रिल आप देख सकते हैं, क्रोम ट्रीटमेंट के साथ मिलती है आपको। नीचे आपको रेडिएटर ग्रिल मिल जाती है कुछ ऐसे डिज़ाइन में। सामने से देखेंगे तो ऐसा कुछ आपको फ्रंट फेशिया नजर आने वाला है। अगर गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो यहाँ पर आपको 170 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस मिल रहा है। अदर ब्रांड्स में आपको इतना ग्राउंड क्लियरेंस देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर मिलता है आपको टोइन हुक का ऑप्शन। गाड़ी के नाइट विजिबिलिटी की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको ऐसा कुछ सेटअप मिलने वाला है। हेलोजन हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं। नीचे आपको मिलते हैं डीआरएल्स, टर्न इंडिकेटर के प्लेसमेंट मिल जाती है। फॉग लैम्प के लिए हॉज आपको नीचे मिल जाता है, आफ्टर मार्केट आप लगवा सकते हैं। यहाँ पर आपको क्रोम ट्रीटमेंट मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। तो बढ़ते हैं गाड़ी की विंग शील्ड की तरफ। तो यहाँ पर आपको इतनी बड़ी सी विंग शील्ड मिलने वाली है। अंदर से विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी आती है। डुअल वाइपर विद वॉशर का आपको यहाँ पर सेटअप मिल जाएगा। अगर रूफ की बात कर ली जाए तो पीछे आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाता है। तो बढ़ते हैं गाड़ी की साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड में आपकी सबसे पहले नजर आती है अलॉय व्हील्स पे। तो यहाँ पर आपको 14 इंचेस के स्टील रिम ऑफर किए जा रहे हैं व्हील कैप के साथ। honda का लोगो भी आपको मिल जाएगा व्हील कैप में। इतना कुछ आपको सस्पेंशन लेवल देखने को मिलने वाला है। अगर टायर सेक्शन की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको 175 65 आर फोर्टीन का पूरा टायर सेक्शन मिलता है, जिनकी प्रोफाइल काफ़ी अच्छी लगती है। अगर डायमेंशंस वाइज देखेंगे तो यहाँ पर आपको उनतालीस सौ पंचानवे की लेंथ मिल रही है, सोलह सौ पंचानवे की विड्थ मिल रही है और पंद्रह सौ एक एम एम की यहाँ पर आपको हाइट ऑफर की जा रही है।
अगर व्हील बेस की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको नीचे इतना कुछ व्हील बेस मिलने वाला है, जो कि मिल रहा है आपको चौबीस सौ सत्तर एम एम का व्हील बेस। तो अंदर स्पेस आपको काफ़ी सारा देखने को मिलने वाला है, जो कि आगे कवर करेंगे। बढ़ते हैं गाड़ी की ओ आर वी एम्स की तरफ। तो यहाँ पर आपको बॉडी कलर पे ओ आर वी एम्स ऑफर किए जा रहे हैं। इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल एंड एडजस्टेबल दोनों का ही आपको ऑप्शन दिया जा रहा है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। साइड में मिलती है आपको टर्न इंडिकेटर की placement. S and V X दोनों में ही आपको फोल्डेबल का ऑप्शन दिया जा रहा है। ए पिलर आपको ब्लैकआउट मिल जाता है, रूफ में आपको पीछे शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा। बढ़ते हैं रेयर की तरफ। फ्रंट में आपको डिस्क और रेयर में आपको ड्रम ब्रेक ऑफर किए जा रहे हैं। यहाँ पर मिलता है आपको फ्यूल फिलर कैप। कैपेसिटी की बात करूँ थर्टी फाइव लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल रही है। रेयर से देखेंगे Honda Amaze एस वेरिएंट को तो ऐसे कुछ आपको लुक्स मिलने वाले हैं, काफ़ी शार्प लगती है देखने में। बढ़ते हैं सेंटर की तरफ। तो यहाँ पर आपको सेंटर में काफ़ी बड़ा सा होंडा का लोगो देखने को मिल जाता है। साइड में मिलती है आपको अमेज की बैजिंग, आईवी टेक की बैजिंग आपको राइट साइड देखने को मिल जाती है। नीचे आपको कोई भी मैग्नेटिक बटन देखने को नहीं मिलता है बूट ओपनिंग के लिए। नीचे आपको मिलता है चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, इस पर आप अपनी की लगा के बूट ओपन कर सकते हैं। नीचे आपको क्रोम ट्रीटमेंट मिल जाता है। नीचे से अगर मैं बैठ के दिखाऊं तो ऐसे कुछ मिलने वाली आपको ओवरऑल बॉडी। नीचे आप पूरा सेटअप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको फिजिकल की ऑफर की जा रही है, जिसको आप यहाँ पे इंसर्ट करके अपना बूट ओपन कर सकते हैं। बूट को करते हैं ओपन, आपको दिखाते हैं बूट स्पेस। तो ऐसा कुछ यहाँ पर आपको बूट मिलने वाला है। अगर स्पेस की बात करिए तो 420 लीटर का बूट स्पेस मिल रहा है। साइड में कोई भी रीडिंग लाइट ऑफर नहीं की जा रही। नीचे मिलता है आपको 14 इंच का स्टील रिम। सो करते हैं यहाँ से बंद, बूट को करते हैं बंद। तो यहाँ पर आपको हाई माउंट स्टॉप लाइट मिल जाती है, डिफॉगर नहीं दिया जा रहा है, शार्क एंटीना मिल जाता है। बढ़ते हैं गाड़ी के पैसेंजर सीटिंग तरफ, लेग रूम, हेड रूम सभी कुछ कवर करते हैं चल के। तो यहाँ पर आपको बॉडी कलर पे डोर हैंडल्स ऑफर किए जा रहे हैं, इनको करते हैं ओपन। बैक डोर ट्रिम की बात कर लिया तो यहाँ पर आपको ड्यूअल टोन कलर का ऑप्शन दिया जा रहा है। पास देंगे यहाँ पर ब्लैक फिनिश, क्रीम फिनिश मिल जाती है। Door opener, lock unlock, power door के कंट्रोल, थोड़ा स्पेस, बॉटल होल्डर, स्पीकर की प्लेसमेंट। अंदर आपको स्पेसेस कैबिन मिल रहा है। फैब्रिक की सीट्स ऑफर की जा रही हैं। दो हेडरेस्ट मिल रहे हैं जो कि फिक्स्ड है, आप इनको एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। सीटिंग आप पूरी देख सकते हैं। रेयर में आपको आर्मरेस्ट भी दिया जा रहा है। सो बैठते हैं ज़रा गाड़ी के अंदर। मेरी हाइट पाँच फुट ग्यारह इंच के आसपास आपको इतना कुछ लेग स्पेस मिल जाएगा। रेयर में कोई भी एसी वेंट्स ऑफर नहीं किए जा रहे हैं। फ्रंट का आर्मरेस्ट भी नहीं मिलता है, सिर्फ आपको यहाँ पर ट्वेल्व वॉट का सॉकेट देखने को मिल जाता है। अगर रेयर आर्मरेस्ट की बात कर ली जाए तो ऐसा कुछ मिलने वाला है आपको रेयर आर्मरेस्ट। आराम से आप अपना हाथ यहाँ पे रख सकते हैं। दो कप होल्डर्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। इसको करते हैं यहाँ से बंद। साइड में मिलते हैं आपको ग्रैब हैंडल्स, दोनों साइड आपको सेम देखने को मिल जाएंगे। सेंटर में मिलती है आपको रीडिंग लाइट।
पीछे से फ्रंट डैशबोर्ड दिखाऊं तो ऐसा कुछ मिलने वाला है फ्रंट डैशबोर्ड आपको। अभी आप इसका मैनुअल वेंट देख रहे हैं, सीवीटी का भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा। निकलते हैं गाड़ी के बाहर, बढ़ते हैं गाड़ी की ड्राइवर सीटिंग की तरफ। लेग रूम, हेड रूम, अंदर का पूरा इंटीरियर कवर करते हैं चल के। तो यहाँ पर आपको फिजिकल की ऑफर की जा रही है, अपनी की से आप गाड़ी को लॉक अनलॉक कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पर इंसर्ट करके गाड़ी अपनी लॉक अनलॉक कर सकते हैं। करते हैं डोर्स को ओपन। अगर ड्राइवर साइड डोर्स की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको ड्यूअल टोन कलर का ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। पास से अगर दिखाऊं तो ऐसे कुछ आपको ब्लैक फिनिश, सिल्वर फिनिश मिल जाती है। यहाँ पर नीचे आपको ओ आर वी एम के सारे कंट्रोल्स, फोल्ड अनफोल्ड करने के, पावर विंडो के सारे कंट्रोल, चाइल्ड सेफ्टी लॉक, थोड़ा स्पेस मिल जाएगा, बॉटल होल्डर, स्पीकर की प्लेसमेंट, अंदर आपको इतना कुछ स्पेस मिलने वाला है। मैनुअल देख रहे हैं, सीवीटी का भी ऑप्शन मिल जाता है। सेटिंग की बात कर ली जाए तो ऐसी कुछ आपको फैब्रिक की सीट्स ऑफर की जा रही हैं। दो हेडरेस्ट मिल रहे हैं जो कि एडजस्टेबल है, आप इनको आराम से एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर नीचे मिलता है आपको हाइट एडजस्ट, रिक्लाइनर दोनों का ऑप्शन मिल जाएगा। बूट ओपनर आपको यहाँ पर मिल जाता है, फ्यूल ओपनर और बोनेट ओपनर आपको यहाँ मिलता है, लाइट रिवलर मिल जाएगा। ड्राइवर सीट पर बैठने के बाद ऐसा कुछ मिलने वाला है फ्रंट डैशबोर्ड आपको। यहाँ पर आपको ड्यूअल टोन कलर का ऑप्शन दिया जा रहा है। आगे विजिबिलिटी की बात कर लिया तो काफ़ी बढ़िया विजिबिलिटी मिलती है, बम्पर टू बम्पर आप इसको आराम से ड्राइव कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ऑफर की जा रही है फिजिकल की, इसको करते हैं यहाँ पर इंसर्ट, आपको दिखाते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। अगर क्लस्टर की बात करें तो यहाँ पर आपको एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑफर किया जा रहा है। बीच में आपको छोटी सी एमआईडी दी गई है। राइट साइड मिलता है आपको स्पीडोमीटर, लेफ्ट साइड आपको आरपीएम मीटर देखने को मिल जाएगा। 180 तक की आपको टॉप स्पीड मिल जाती है। अपनी एमआईडी को आप इस लीवर के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं। ट्रिप वन, ट्रिप टू, एवरेज सभी कुछ यहाँ पर आपको मॉनिटर करता है। ये तो हो गई क्लस्टर की बात। अब बात कर लेते हैं गाड़ी की स्टीयरिंग की। तो ऐसा कुछ यहाँ पर आपको स्टीयरिंग मिलने वाला है। सिल्वर फिनिश भी आपको देखने को मिल जाती है। सेंटर में आपको होंडा का लोगो मिल जाएगा। यहाँ पर आपको मीडिया के सारे कंट्रोल्स, स्टीयरिंग के पीछे मिलते हैं आपको यहाँ पर वाइपर कंट्रोल, इसके बगल में मिलता है आपको हेडलैम्प सारे कंट्रोल। अपनी स्टीयरिंग को आप इस नीचे लीवर के थ्रू टिल्ट कर सकते हैं। टेलीस्कोपिक का आपको यहाँ पर ऑप्शन देने को नहीं मिलने वाला। इसको यहाँ से करते हैं फिक्स। अब बात कर लेते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो यहाँ पर ऊपर आपको दो एसी के वेंट्स, हैजा लाइट का बटन देखने को मिल जाता है ऑन ऑफ करने का। उसी के जस्ट बगल में आपको टू डाइन का ऑडियो सिस्टम मिल जाता है, ब्लूटूथ ऑक्स आपकी कनेक्टिविटी मिल जाएगी फोर स्पीकर्स के साथ। पूरा आप यहाँ से मैनुअली कंट्रोल कर सकते हैं। उसी के जस्ट नीचे आपको एसी के सारे कंट्रोल्स, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल का ऑप्शन देखने को नहीं मिलने वाला है। उसी के जस्ट नीचे आपको ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। उसी के जस्ट बगल में आपको यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाता है। मोबाइल होल्डर, दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं। फाइव गियर स्पीड ट्रांसमिशन, यहाँ पर आपको क्रोम ट्रीटमेंट मिल जाएगा, काफ़ी अच्छा लग रहा है। Manual hand brakes, front arm rest नहीं दिया जा रहा है। ग्लव बॉक्स की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको ऐसा कुछ ग्लव बॉक्स मिलने वाला है।
साइड में मिलता है आपको ग्रैब हैंडल्स, पैसेंजर साइड आपको वैनिटी मिरर मिल जाएगा। अगर ड्राइवर साइड की बात कर ली जाए तो यहाँ पर आपको वैनिटी मिरर देखने को नहीं मिलने वाला है। डे नाइट आपको मिल जाता है IRVM। तो यही था इसके अंदर का ओवरऑल पूरा इंटीरियर। कैसा लगा मुझे एक बार आप कमेंट्स में जरूर बताइएगा। तो इग्निशन को करते हैं बंद, अब निकलते हैं गाड़ी के बाहर। बात कर लेते हैं गाड़ी के सेफ्टी Features के बारे में। तो यहाँ पर आपको ABS, EBD, brake assist, central locking, power door lock, child safety lock, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, speed alert, speed sensing, auto door lock, impact sensing, auto door lock. इसी के साथ इसमें आपको दो एयरबैग्स दिए जा रहे हैं। तो सेफ्टी के मामले में यहाँ पर आपको काफ़ी कुछ प्रोवाइड किया जा रहा है, बिकॉज इसमें मिलती है आपको 4 स्टार सेफ्टी रेटिंग। अब बात आती है मेन चीज़ गाड़ी के प्राइसिंग की। तो अभी आप Honda Amaze का एस वेरिएंट देख रहे हैं, पेट्रोल में परचेस करते हैं तो आपको ये पड़ता है 7,47,000 का एक्स शोरूम, 8,50,000 का आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाला है। डीजल में परचेस करना चाहते हैं तो 9,61,000 का पड़ता है एक्स शोरूम और 10,85,000 का आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाला है। अगर CVT की तरफ जाते हैं तो आपको ये 8,30,000 का पड़ता है एक्स शोरूम और 9,38,000 का आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाला है। तो यही थी Honda Amaze अपने सेगमेंट की कॉम्पैक्ट सेडान कार। कैसे लगी मुझे एक बार आप कमेंट्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। And special thanks to ARACELI Honda Lalbagh Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Honda cars, visit this showroom. Video आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा। मैं Priyansh तो आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।